हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का ब्रदर्स क्लासेज में। तो दोस्तों RAJASTHAN GK से संबंधित जो सभी वैकेंसियों में बार बार क्वेश्चन है वो पूछे जाते हैं, तो उससे संबंधित है जो वीडियो है वो मैं बनाकर लाया हूं। तो दोस्तों चलते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, आज़ादी से पहले राजस्थान का जो क्षेत्र था वो क्या कहलाता था? तो आज़ादी से पहले वो राजस्थान का क्षेत्र था वो राजपूताना के नाम से जाना जाता था। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दो की बात करते हैं तो राजस्थान के इतिहास के प्रणोता किसे कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option A colonel James Tod. Option A इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नोट्स बनाते रहेगा, ऐसे हर क्वेश्चन आपको मिलते रहेगा रोज। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, राजस्थान में पाई जाने वाली ताम्रपाषाण संस्कृति कौन सी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी कालीबंगा और आहड़ दोनों सभ्यताएं हैं वो ताम्रपाषाण संस्कृति से जुड़ी हुई है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का वह स्थल जो हड़प्पा को तांबे की वस्तुओं की आपूर्ति करवाता था। तो राजस्थान का ऐसा कौन सा स्थल है जो हड़प्पा सभ्यता में जो तांबे की आपूर्ति को पूर्ण करवाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गणेश्वर सभ्यता है। उससे तांबे की जो जानकारी है वो गणेश्वर सभ्यता में मिलती है, तो इसकी आपूर्ति है जो गणेश वो गणेश्वर सभ्यता है वही करवाता था। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर पाँच, तो राजपूताना शब्द के प्रथम प्रयोगकर्ता कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कर्ण सो, sorry George Tomar. Option C है वो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जॉर्ज तोमर है वो राजपूताना शब्द के प्रथम प्रयोगकर्ता थे राजपूताना। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस स्थल से कुंड या हल रेखा के अवशेष वो मिलते हैं? क्वेश्चन नंबर छः, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option D Kalibangan. Option D इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन है, राजस्थान से प्राप्त अशोका बाबरू बेराट लघु शिलालेख संबोधित हैं तो वो किससे संबंधित हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पुरोहितों को संबोधित है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, राजस्थान स्थित मत्स्य देश का राजा जो महाभारत के युद्ध महाभारत में महाभारत युद्ध में युधिष्ठिर की ओर से लड़ा और वीर गति को प्राप्त हो गया, तो वो कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा विराट। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के अधिकांश भाग पर गुप्त वंश की आधिपत्य स्थापित करने वाला गुप्त शासक कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चंद्रगुप्त द्वितीय। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का वह स्थल जो पशुपालन का प्राचीनतम साक्ष्य प्रस्तुत करता है। तो क्वेश्चन नंबर दस, इसका सही आंसर हो जाएगा बागोर प्रथा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा बागोर।
अगला क्वेश्चन है, किसने राजस्थान की गणराज्य व्यवस्था को सदा के लिए समाप्त कर दिया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा हूण, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों राजस्थान के एकीकरण की एक क्लास दी गई है, वहां पे जाके आप क्लास को जरूर देखें। महाजनपदों में से राजस्थान में स्थित महाजनपद कौन से हैं? क्वेश्चन नंबर बारह, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मत्स्य और अवंती दोनों है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, मत्स्य और अवंती। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करते हैं, राजस्थान के किस तीरंदाज को अर्जुन पुरस्कार मिला था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लिम्बाराम और श्यामल मीणा दोनों को अर्जुन पुरस्कार मिला हुआ है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान के किस राजस्थान के खेल जगत का सर्वोच्च सम्मान दिया जाने वाला जो अवार्ड है वो कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, राजस्थान खेल रत्न, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में लिम्बाराम का संबंध है वो किस खेल से है? तो किसका लिम्बाराम का संबंध है वो किस खेल से है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तीरंदाजी से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है, मास्को ओलंपिक उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में राजस्थान की ओर से पहली भारतीय भारतीय की ओर से भारतीय महिला हॉकी टीम का प्रतिनिधित्व किसने किया था? उन्नीस सौ अस्सी में जो राजस्थान वो मॉस्को ओलंपिक हुआ था उसमें राजस्थान की ओर से भारतीय हॉकी टीम में जो है टीम का प्रतिनिधित्व किसने किया था, महिला हॉकी टीम का? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सुनीता पुरी और वर्षा सोनी दोनों ने। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, मेजर राज्यवर्धन सिंह राठौड़ का संबंध है वो किस खेल से है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, निशानेबाजी से, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वे नदी जो कभी राजस्थान की मरुभूमि में प्रवाहित थी पर बाद में सूख गई, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर अट्ठारह का? तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा दृश्यवती या सरस्वती दोनों एक ही नदी है, घग्गर नदी के नाम से जानते हैं इन्हें, जो हनुमानगढ़ जिले में पड़ती है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस, राजस्थान के किस क्षेत्र में कभी मत्स्य देश के राजा विराट की राजधानी विराट की राजधानी विराटनगर थी? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा जयपुर के दक्षिणी भाग में, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में मिलने वाले प्राक हड़प्पाई स्थल कौन स्थल कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सोथी और कालीबंगा दोनों हैं, सोथी और कालीबंगा, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आशा करता हूँ क्लास अच्छी लगी, अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट करते रहेगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।